आज बाबा के पास बतन में भोग ले करके पहुँची आज जैसे ही बतन में पहुँची देखती हूँ बाबा, बाब, दादा सामने बाबा को देख, मैंने पूछा, बाबा आज कहां से, किदर से चक्कर लगा के आ रहे हैं? बाबा एक सेकिन मेरी तरफ देखती हूँ, कहने लगे, बच्ची आज बाबा, सभी सेंट्रों का मद्वन का भी चक्कर लगाते हैं, और आज बाबा बिसे इस बच्चों का चोपड़ा देख रहे हैं, बाबा ने कहां कि जिस प्रकार दुनिया में मनुशा आत्माएं अपने घाटे और फाइदे का चोपड़ा देखती हैं, हिसाब निकालते हैं, तो बाबा भी आज बिसे सभी सेंट्रों का सब जगय का चक्कर लगाते हैं, यह देख रहे हैं, हर बच्चे ने ऐसे समय पर अपने कर्मों की सिर्ष्ट करम की कितनी कमाई किये हैं, कितना भाग्य बनाया है, कितनी आत्माओं की दुआएं इखटी की हैं, बाबा ये चोपड़ा देख रहे हैं बच्चों का, बाबा ने कहा कि बाबा ने बच्चों का ये देखा, कई बच्चे तो ऐसे समय पर बहुत अपना निजी पुरसारत में लगे हुए हैं, सभी सेंट्रों का चक्कर लगाते हैं, और कई कोई न कोई बात लेकर अपने आपको गफलत में डालते हैं, थोड़ा अलवेला पन वे भी बाबा देख रहे हैं, और कई आज टीचर्स बेहनों को भी बाबा ने पकड़ा, कई तो ऐसे समय पर अपने लोकिक संबंदी आदी में भी बुद्धी लगाए बैठे हैं, बाबा ने कहा अब बात हैं तो बहुत हैं, पर बाबा इतने ही सुनाएगा, क्योंकि देवताओं के लिए सारा इतना काफी है, तो बाबा ने कहा कि ऐसे समय पर बाबा के कई बच्चे अपना बहुत निजी पुरसारत बाबा के घर में, यग में कणा दाना, बीज बोना बहुत करते रहते हैं, बाबा के सिमय सायोगी बच्चे बहुत बाबा के घर में यग में डाल कर अपना सुच्छम भागे बना रहे हैं, बाबा ऐसे सुना रहे थे, फिर एकदम देखती हूँ कि बाबा के बाजु में गुल्यार दादी पहुँच गई, और दादी को देखकर बाबा भी कहते हैं, बच्ची देखा, आज बाबा क्या देख रहा है, सभी का चौपड़ा, चिठ्था, ये बाबा देख रहे हूँ, तो बाबा ने ऐसे कहते हूए, एकदम से जैसे प्रकास मनी दादी, बड़ी दादी इमर्ज किया, बाबा ने कहा कि देखो बच्ची मेरे को सामने रखते हुए, बाबा ने कहा गुल्जा दादी के लिए, ये बच्ची तो निश्चिंत और निर्स अंकलप रही, और नियारी हो करके रही बड़ी दादी के लिए कहा कि बच्ची तो लाके बैलेंस में भी चलती थी और साक्षी दिश्टा हो करके भी यग को चलाया और संभला फिर इतने मैं देखती हूँ बड़ी दीदी को इमर्ज किया बाबा ने आज बाबा ने कहा कि ये बच्ची भी समय के अनुसार ब्रामन बच्चों को चलाने में ला और लब का बैलिंस बना कर चली चोथी आत्मा कौन होगी जानकी दादी को यहाँ बाबा ने कहा कि इने तो यग्य में रहकर यग्य में बैठकर यग्य परसाद बाठने का भी बहुत कार किया हैं बाबा ऐसे सुना रहे थे और बाबा बीच में बैठे हुए थे बाबा के एक बाजू में जानकी दादी गुल्या दादी और दूसरी बाजू में दीदी और दादी बैठे हुए थे बाबा ने कहा कि इसलिए बाबा ने मर्ज किया है इन दादियों को कि सभी ब्राह्मन बच्चों का विशेश पोता मेल चिठा देखने के लिए बाबा ने फिर कहा कि देखो बच्ची ऐसे समय पर जो बाबा के बच्चों ने और यग्य में भी कर रहे हैं अभी भी करते रहते हैं उसके उपर बाबा ने एक उधारन दिया एक द्रस से मर्ज किया बाबा ने कहा कि जिस परकार देखो बच्ची एक छोटी सी सबजी है आलू और सबजीयों का राजा है आलू तो बाबा ने कहा कि आलू का बीज कैसे डाला जाता है और बीज निकलता कैसे, फल कैसे निकलता है, उस आलू को फिर लाते कैसे हैं, बनाते कैसे हैं, और पकाते कैसे हैं, खाते कैसे हैं, और बचाते कितना हैं, बावा ने का ये बहुत दूरा देशी होकर के बच्चे देखें एक छोटी सी सबजी को लाने के लिए बीज से लेकर अन तक जमा तक ये बावा देख रहे हैं ऐसे चीज में उग जाती है उसका बीज डाला जाता है और उस बीज से कितने आगे बढ़ते बढ़ते फिर जमा का खाता कितना होता है उसी प्रकार बावा हर बच्चे का ये संसकार ये संकलब ये मन के बिचार बावा देख रहे हैं पुरसारत को देख रहे हैं बावा ने कहा कि जब एक छोटी सी चीज को इतना समय देते आद से लेके अंत तक तो आप बच्चे सोचों कि बाबा के घर में कितना ना बावा ने बच्चों को सुख दिया है आनन दिया है प्रेम दिया है बावा ने सब कुछ दिया है तो बाबा ने कहा कि इसलिए ऐसे समय पर सर्व बच्चों को सिर्फ मदवन के नहीं सर्व सेंटर्स के बच्चों को भी इतना सिनेश सयोगी बन के चलना है और अन्य आत्माओं को भी उसी प्रिकार चलाना है तो बाबा ने संदेश तो इतना सुनाया और बाबा के सन्मुक्त भोग की थाली रखी थी आज कई आत्माओं का भी विसेश भोग था बाबा ने उन भाई भेहनों को उन बच्चों को वतन में इमर्ज किया और इमर्ज करते जैसे कि बाबा ने आज विशेश जिन दादियों को इमर्ज किया उन दादियों को बड़े प्यार से मदवन का भोग स्विकार कराया बाबा ने कहा मेरे मुरब्भी बच्चे हैं आधी रतन हैं तो बाबा पहले इनको खिलाएंगे, स्विकार कराएंगे, फिर और बच्चों को, ऐसे कहते हैं, बाबा ने जैसे कि दो दो दादियां दोनों तरफ बैठी थी, और बहुत ये बड़े प्यार से चारो दादियों को गले लगाते हुए, और जैसे कि चारो दादियां और सब जगे का जो चक्कर लगाया बाबा ने, सभी को बहुते, कहीं सक्ति साली दिष्टी देते, प्रकास की दिष्टी देते, जैसे कि बाबा ने उन्हें मर्ज कर दिया, और जिनका भोग था, उन्हें भी बड़े प्यार से भोग स्विकार कराया और बाबा का याद प्या लेती हुए सभी की प्रति फिर हम नीचे पहुँच गए ओम शान्ति